Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ एक snacks की रेसिपी शेयर करूंगी जो खाने में बहुत ही crispy tasty होती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप एक बार बनाइए और महीने भर खाइए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। कतली बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई को गरम कर लिया है गैस पर। अब उसमें देंगे दो कप पानी। अब जिस कप से या जिस कटोरी से आप मेजरमेंट करें उसी से सारा चीज़ों को दे। अब पानी को बॉयल आने देंगे। पानी में बॉयल आ चुका है। अब इसमें देंगे स्वाद अनुसार नमक, हाफ टेबल स्पून कुटी हुई काली मिर्च। अब देंगे एक छोटी चम्मच अजवाइन। इसे मैंने हाथ में लेके क्रश कर लिया है, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। साथ में मिला देंगे। अब हम ऐड करेंगे तीन चम्मच cooking Oil. अब चाहे तो घी भी डाल सकते हैं। साथ में मिलाएंगे अच्छे से। अब गैस का फ्लेम को लो कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप सूजी या रवा। धीरे धीरे मिलाते जाएंगे। एक बार में सारी सूजी ना दे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाए और उसे चलाते जाए ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। अब गैस का फ्लेम को लो करेंगे और बॉयल आने देंगे। साथ में चलाते जाएंगे जब तक कि सूजी पूरी पानी को एब्जॉर्ब ना कर ले, तब तक उसे चलाते जाएंगे कंटिन्यू। अब गैस को ऑफ करेंगे। अब सूजी के साथ मिलाएंगे 1 कप चावल का आटा। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। सूजी के साथ अच्छे से मिलाने से जो एक्स्ट्रा पानी रहेगा वो सूख जाएगा। देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया है सूजी और चावल को एक साथ। अब इसे हम ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी और चावल का आटा आपस में सेट हो जाए। देखिए पाँच मिनट हो चुका है। अब ढक्कन हटाएंगे। काफ़ी ठंडा भी हो चुका है। अब इसको गूँथ लेंगे हम अच्छे से मसल मसल के एक डो बना लेंगे। हाथ में थोड़ा घी लेना ज़रूरी है ताकि चिपके ना।
एक स्मूथ सा डो बनाना है। देखिए हमने डो भी बना भी लिया है, कितना अच्छा बना है। अब हम chakli बनाएंगे। अब हाथ में थोड़ा डो लेंगे और उसको हाथों की मदद से लंबा शेप देंगे ताकि वो chakli मेकर में घुस जाए आसानी से। chakli बनाने के लिए हमने एक chakli मेकर लिया है। देखिए इस तरह से मिलता है बाज़ारों में या ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगाएंगे और इसके chakli मेकर के अंदर में भी थोड़ा सा घी लगा देंगे। अच्छे से सेट कर लेंगे उसे। अब इसके अंदर हम डो को डालेंगे। अब ढक्कन भी लगाएंगे पीछे से और अच्छे से टाइट कर लेंगे। अब हम chakli बनाना शुरू करेंगे। देखिए पीछे से इसे प्रेस करना है और थोड़ा-थोड़ा करके निकलते जाएगा। उसको राउंड शेप में हम chakli बनाते जाएंगे। बहुत आसानी से बन जाती है चकलियाँ। देखिए एक बन चुका है। अब इसी तरह से मैं बाकी सब भी बना लूँगी। chakli मेकर से बहुत जल्दी और आसानी से बन जाती है चकलियाँ, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि डो हमेशा टाइट बनाना है इसका। अगर थोड़ा भी गीला रहेगा तो चकलियाँ टूट जाएगी बनाते समय। फटाफट से बन जाती है। मैंने कुछ चकलियाँ बना लिया है। अब इसको फ्राई करेंगे। चकलियाँ फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब एक एक करके चकलियाँ डालते जाएंगे। गैस का फ्लेम हाई में रहेगा। चकलियाँ डालने के बाद उसे चलाना नहीं है। जब चकलियाँ एक साइड फ्राई हो जाए तभी उसे पलटना है। गोल्डन कलर होने तक ही उसे फ्राई करना है। इससे chakli ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनती है। देखिए एक बन चुका है, अब दूसरी भी बन चुकी है। इसी तरह से मैंने सारे चकलियों को फ्राई कर लिया है। ये बहुत आसानी से बन जाती है। सूजी की chakli खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। फ्रेंड्स आप एक बार ज़रूर बनाइए, चाय के साथ खाइए और या मेहमानों को खिलाइए। ये बहुत अच्छा लगेगा सभी को। बहुत ही क्रिस्पी बनती है। मैं इसका साउंड आपको सुनाती हूँ। तो फ्रेंड्स कैसा लगा मेरा आज का रेसिपी आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। फिर मिलेंगे कोई नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।